बस मिलवा देखो लोगों ये लंबू तंबू हो रहा है पूरा। नीचे तक लंबू तंबू।
ये देखो गाइस कमज़ोरी के लक्षण।
So hello everyone welcome back to my YouTube channel Mahi Negi vlog. Guys कैसे आप सब लोग? आए सब अच्छे होंगे। मैं एकदम मस्त हूँ। स्वागत है आपका मेरे नए ब्लॉग में। और आज दीदी मेरे रूम पे आई हुई थी और हम जा रहे थे मार्केट घूमने, कुछ shopping करने। तो चलिए शुरू से स्टार्ट करते हैं, शुरू से बने रहे मेरे ब्लॉग में। तो दोस्तों सबसे पहले मॉर्निंग में उठ के मैं खेत की ओर गई तो खेत में देखा तो कुछ भी बेल नहीं बची हुई थी। तो मैंने क्या किया, घर से मैं बेल लेके आई थी, बीज लेके आई थी। तो मैंने सारे बीज यहाँ पे लगाए एक एक करके। दीदी नाश्ता रेडी कर रही थी तो मैंने यहाँ पे बेल लगा दी तब तक सबके सब। उसके बाद हम जाने वाले हैं मार्केट। तो मैं थोड़ी सी रेडी हो रही थी, पर मैंने, मुझे याद आ गया कि मैंने अभी बेल भी लगानी है, क्योंकि यहाँ पे गर्मियों के टाइम पे जो बेल थी अब एक भी नहीं बची, उस गर्मियों में सूख गई थी। तो अब बरसात का टाइम था, जुलाई का महीना था, तो मैंने बेल लगा दिया। आप खेत को देख ही रहोगे ना कितना खेत भी पूरा हरा भरा हो रखा है, ये देखिए। तो मैंने सोचा क्यों ना मैं भी बेल लगा दूं। मैं घर से बेल वो बीज लेके आई थी, तो मैंने यहाँ पे बेल लगा दी है और मेरा कैमरा मैन है नट्टू आज। तो ये देखिए चारों तरफ से बेल लगा दिए हैं और अब हम ये अब जाने वाले हैं मार्केट, क्योंकि थोड़ी बहुत shopping करनी है। दीदी ने कहा कि चलो मार्केट चलते हैं, उसके बाद हमें आज बहुत जगह जाना है, तो पहले हम मार्केट की ओर चलते हैं। ये सब दिखा दिया मैंने आपको, पूरा खेत है और बहुत अच्छा है, मतलब मैं यहाँ पे खेती भी करती हूँ थोड़ी थोड़ी। तो चलिए दोस्तों अब हम चलते हैं होके रेडी। तो दोस्तों यहाँ पे रेडी होके हम निकल गए मार्केट की ओर। तो यहाँ पे थी दीदी, मैं, लकी और नट्टू थी मेरे साथ, और डुग्गू और दूसरी ईशानी वो हमने घर में छोड़े हुए थे, वो रह जाते घर में। तो हम चले गए थे शॉर्टकट रास्ता। मैंने दीदी को बोला कि ऑटो कब तक, हम ऑटो का वेट करें, ऑटो आता है नहीं आता। तो दीदी को मैं शॉर्टकट रास्ते ले गई थी। ये मार्क ये रास्ता ना मीट मार्केट में निकलेगा। तो चलिए आपकी बहुत नट्टू को तो पूरा रास्ता पता है किधर से जाना किधर से नहीं जाना, बट नट्टू की शैतानियाँ कुछ ज़्यादा ही है। आपको ब्लॉग में, डेली ब्लॉग में आपको देखने को मिलेगी। ये देखिए यहाँ पे बैल को चिढ़ा रही है, इसकी शैतानियाँ बढ़ती जाती है। तो दोस्तों हम पहुंच गए थे ये मीट मार्केट वाले पुल में, जो हमारा शॉर्टकट रास्ता है। पुल में आप देख सकते हो गंदगी, बहुत ज़्यादा गंदगी यहाँ पे रहती है, मतलब यहाँ पे ठहरा ठहर नहीं सकता कोई भी, इतनी गंदगी। और पानी आप देख सकते हैं कितनी मटमैला, ये देखिए कितनी गंदगी है, मतलब मैं तो यहाँ पे ठहर नहीं पाई, इसलिए मैं निकल गई आगे की ओर। और आज का मौसम अभी देखिए अभी ठीक ठाक ही है मौसम, मॉर्निंग में इतना ज़्यादा बारिश का नहीं था, ठीक लग रहा था, बारिश नहीं थी। तो यहाँ पे हम पहुँच गए मीर मार, मीट मार्केट में। ये है भगवान वाल्मीकि द्वार। तो यहाँ से निकलते हैं मीट मार्केट। यहाँ पे पूरा चिकन आपको मिलेगा, फिश, चिकन, मटन सब इधर ही मिलता है। ये मीट मार्केट है। मैं आपको फिश दिखा देती हूँ, बड़ी बड़ी फिश रहती है यहाँ पे। ये देखिए बहुत बड़ी बड़ी फिश रहती है यहाँ पे, लेकिन आजकल कौन खाता है, बहुत कम लोग ही खाते होंगे। तो चलिए मीट मार्केट से आगे पहुंचने वाले हैं हम झंडा चौक में। जो भी कोटद्वार से होगा, उत्तराखंड से होगा, उसको पता होगा झंडा चौक के बारे में। ये देखिए ये झंडा चौक इसलिए क्योंकि यहाँ पे हमारा तिरंगा हमेशा लहराता रहता है और बादल आप देख सकते हो। तो हमें इधर जाना है, उधर नहीं जाना, वो झंडा चौक है, तो हमें बीच की गली में जाना है। हर किसी को पता होगा कि कपड़ों की shopping इधर से होती है। और यहाँ पे देख सकते हैं आप बादल कैसे लगे हुए हैं।
अभी बारिश का तो कोई नाम नहीं है, पर शाम तक हो सकती है। तो हम यहाँ पे लक्की के लिए सबसे पहले बरसात में चप्पलें ले रहे थे तो मैंने कहा दो जोड़ी चप्पलें ले लो। लक्की को पसंद आए ना आए, पर उसके पैर बहुत पतले हैं। भैया ने कई चप्पलें दिखा दिए, भैया भी परेशान हो गया था। लेकिन लक्की के पैर में कोई भी चप्पलें फिट नहीं बैठी, उसके पैर काफ़ी लंबे और बड़े हैं, लेकिन पतले बहुत हैं। तो उसके बाद हम आ गए थे पानी पूरी खाने, चप्पलें हमने इग्नोर कर दी, नहीं खरीदी क्योंकि उसे पसंद नहीं आया। यहाँ पे नट्टू और लक्की खा रहे थे पानी पूरी, जो इनको बहुत पसंद आ रहे थे और एक दूसरे को इशारे भी कर रहे थे कि यस, बहुत ही ज़्यादा यम्मी हो रहा है। तो मैंने कहा चुपचाप दोनों के दोनों खा लो, फिर एक एक दो दो हमने भी इनके साथ से उठाए थे, लेकिन बच्चे होते हैं ना, फिर भी हमें इन्होंने खाने नहीं दिया। फिर यहाँ पे देखो आप कितनी भीड़ है, ये कोटद्वार का फ़ेमस है गोलगप्पे का, और यहाँ पे बहुत टेस्टी गोलगप्पे बनाए जाते हैं। तो मैंने यहाँ पे दीदी को भी टेस्ट कराया, मैंने दीदी से पूछा कि दीदी कैसे हो रही, दीदी हंस रही थी। तो दीदी ने बोला कि नहीं, गोलगप्पे तो अच्छे बना रखे हैं, कुछ बुरा नहीं है। तो दोस्तों अब यहाँ से चलते हैं हम आगे की ओर। यहाँ पे एक दुकान है, शॉप है, जहाँ पे मस्ती मतलब कपड़े मिलते हैं, और यहाँ पे नट्टू और ये लकी करते हैं मस्ती, यहाँ पे ये डांस करते हैं। बच्चे हैं ना, बच्चों को कहाँ शर्म लगती है, तो दोनों
बस मिलवा देखो लोगों, ये लंबू तंबू हो रहा है पूरा। नीचे तक लंबू तंबू।
तो दोस्तों वहाँ से भी हमने कुछ नहीं खरीदा और निकल गए थे हम आगे की ओर। अब आ गए थे हम फिर से, और यहाँ पे हमें देखने बच्चों के कपड़े, तो यहाँ पे हमें पसंद आ गए थे क्योंकि मैं ज़्यादातर यहाँ पे से कपड़े लेती हूँ। यहाँ पे मेरे को कपड़े पसंद आ गए थे, दो दो तीन तीन जोड़ी तो मैंने रूही डुगू के लिए खरीद लिए थे। फिर यहाँ पे लकी की चॉइस थी, लकी को तो वो ब्लैक कपड़े ज़्यादा पसंद है क्योंकि वो इतना व्हाइट जो है उस पर ब्लैक अच्छे लगते हैं, तो उसने अपने लिए ब्लैक ही टी शर्ट जीन्स पकड़ ली थी। तो shopping करने के बाद दोस्तों हम आ गए थे घर, क्योंकि बहुत तो दोस्तों हम shopping से घर आ गए थे और यहाँ पे अब हम मैं हो गई थी रेडी, खाना वाना खाया, थोड़ा आराम किया और अब हम हो गए थे रेडी क्योंकि हमें जाना था भाभी के घर में, दीदी को जाना था, दीदी को रास्ता नहीं पता था, तो मैंने कहा मैं तुम्हें छोड़ के आ जाती हूँ। तो हम सब के सब चले गए थे, रूही डुगू भी मैंने अकेले नहीं छोड़े, तो सबके सब चले गए थे। तो चलिए हमारे साथ अब तो दोस्तों यहाँ पे जैसे ही हमने घर से बाहर कदम निकाला ना तो बहुत तेज बारिश हो गई थी, बहुत तेज, मतलब अभी तो हल्की हल्की थी और हमारे पास छाता नहीं था, हम दो ही छाते लेके आए थे और हमारे साथ बच्चे भी थे और मैं और दीदी भी थे। तो मैं और दीदी और नट्टू एक छाते में थे, बाकी दो तीन बच्चे आगे के छाते में थे और बारिश अभी हल्की थी लेकिन अब होने वाली थी बारिश बहुत ज़्यादा तेज। आपको दिखाती हूँ कितनी तेज बारिश हो रही है, मतलब कि बहुत ज़्यादा ही तेज बारिश हो गई है। हमारे तो समझ में नहीं आया था कि मैं क्यों लेके आई बच्चों को यहाँ पे। तो आधे घंटे हम यहाँ पे शॉप पे किसी भी खड़े हुए थे, बहुत ज़्यादा बारिश थी। यहाँ पे देखिए दोस्तों, मतलब मुझे तो एक ही बात यहाँ पे याद आ रही कि इंद्र भगवान ये मोटर बंद कर दो, बस ये वाला डायलॉग मुझे याद आ रहा था। मतलब ये मोटर ही चालू थी दोस्तों और इंद्र भगवान मुझे लगता है मोटर बंद करना भूल गए थे। ये देखिए पूरी सड़क में पानी इतना घुस गया था कि बाप रे बाप, बोलने की जरूरत नहीं थी। आधा घंटा लगभग हम यहाँ पे खड़े रहे, उसके बाद हमें ऑटो मिला दोस्तों आधा घंटे के बाद, क्योंकि अभी तो ये देखिए बारिश बहुत ज़्यादा है। तो आधे घंटे के बाद हमें मिला ऑटो। में सड़क में आपको हाल दिखा दूँ, यहाँ देखो कितनी तेज बारिश है, कितना पानी भर गया ऑटो में। ऑटो में जाने में भी डर लग रहा था, तो भाभी ने बोला था कि आज यहाँ आ जाओ, तो थोड़ा हम चले गए थे सबके सब वहाँ पे मस्ती करने। वहाँ पे मेरी बहन भी है, भाभी है, फिर हम दोनों भी यहाँ से जा रहे हैं और बच्चे सबके सब। तो हम पहुँच गए थे भाभी के घर पाँच मिनट के अंदर, क्योंकि ज़्यादा दूर नहीं है। और ये देखिए सबके सब बच्चे यहाँ पे क्या मस्ती कर रहे थे, सबको खाना दिया, सबने कपड़े निकाले, क्योंकि हम सब बहुत बुरी तरह भीग चुके थे।
ये देखो गाइस कमज़ोरी के लक्षण।
तो दोस्तों मेरी बहन है जो बहुत कमज़ोर है, मैं उसकी थोड़ी सी यहाँ पे मस्ती करती हूँ उसके साथ। ये देखिए उसके साथ थोड़ी मस्ती हो रही थी क्योंकि वो कमज़ोर है ना इसलिए। तो यहाँ पे उसने सबको बच्चों को खाना दिया, सब बच्चों ने कपड़े निकाल दिए थे क्योंकि कपड़े बहुत बुरी तरह भीग चुके थे, तो हमारे भी भीग चुके थे, हमने भी कर लिया था चेंज। यहाँ पे भाभी और बहन इनको खाना दे रहे थे सभी बच्चों को। ये देखिए सबके सब यहाँ पे बैठे थे और दो बच्चे और हैं जो अभी बेड में रहते हैं, एक ये है हमारा कान्हा और दूसरा वहाँ पे मेरी बहन की बेटी, वो भी बैठी थी। यहाँ पे दादी थी, दीदी थी, सबके सब बैठे थे। अब मैं आपको बाहर का मौसम दिखा देती हूँ दोस्तों। ये देखो कितनी तेज बारिश है, मूसलाधार बारिश थी बहुत ज़्यादा। तो बारिश तो एंड होने वाली नहीं थी, बट मेरा ब्लॉग यहाँ पे द एंड होता है। और मेरा ब्लॉग पूरा देखने के लिए thank you so much दिल से। मिलते हैं अगले ब्लॉग में। Like, subscribe, comment, but good bye.